इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। CZ 360 Chewable Tablet Orange vitamin C यानी कि एस्कॉर्बिक एसिड का पूरक है जो शरीर में विटामिन सी की पोषण की कमी को पूरा करता है और समग्र स्वास्थ्य में सुधार करता है। इसका उपयोग तब किया जाता है जब आपका आहार पर्याप्त विटामिन सी प्रदान नहीं करता है और साथ ही शरीर में विटामिन सी की कमी के कारण होने वाली कुछ स्थितियों का इलाज करता है। विटामिन सी का निम्न स्तर अक्सर संक्रमण, मसूड़ों से खून बहना, स्कर्वी, खराब घाव भरने, मांसपेशियों के अध पतन और तंत्रिका क्षति से जुड़ा होता है। स्कर्वी एक ऐसी स्थिति है जो सामान्य कमजोरी, अनीमिया, मसूड़े की सूजन यानी कि मसूड़ों की बीमारी और आहार में विटामिन सी की लंबे समय तक कमी के कारण त्वचा में रक्तस्राव की विशेषता है। विटामिन सी एक ज्ञात एंटीऑक्सीडेंट है जो स्वस्थ त्वचा, दांत, हड्डी और रक्त वाहिकाओं को बनाए रखने में मदद करता है। यह आपके शरीर की कोशिकाओं को नुकसान से भी बचाता है। यह दवा उपचार के एक संपूर्ण कार्यक्रम का केवल एक हिस्सा हो सकती है जिसमें आपके आहार में परिवर्तन करना और अन्य विटामिन की खुराक लेना भी शामिल है। उन खाद्य पदार्थों के बारे में जानें जिन्हें आपको अपने आहार में पर्याप्त विटामिन सी प्राप्त करने के लिए खाना चाहिए। आपको इसे अधिक नहीं लेना चाहिए या इसे अनुशंसित से अधिक समय तक उपयोग नहीं करना चाहिए। CZ 360 Chewable Tablet Orange आमतौर पर बहुत कम या बिना किसी दुष्प्रभाव के सुरक्षित है। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को किसी अन्य दवा के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। कुछ अन्य दवाएं विटामिन सी के अवशोषण को कम कर सकती हैं या इसके साथ परस्पर क्रिया कर सकती हैं। कोई अन्य विटामिन सप्लीमेंट लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लेना महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।